Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में RIMC june 22 से रिलेटेड कुछ इम्पॉर्टेंट स्टैटिक GK को एमसीक्यू के थ्रू हम लोग कवर करने वाले हैं। ऐसे ही रेगुलर सेशंस हम आपके लिए लेकर आते हैं, तो इन सभी सेशंस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले आपको हमारे एक बैच से इंट्रोड्यूस करवाना चाहूँगा। ये है RIMC के लिए 200 प्लस स्टैटिक GK MCQ बैच। इस बैच में आपको क्या मिलने वाला है? इस बैच में आप जितने भी क्वेश्चंस देख रहे हैं उन सभी को एज ए टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। सेकंड थिंग, आप लोगों को इन सभी का वीडियो सॉल्यूशंस भी मिलने वाला है। तो इस बैच में एनरोल करने के लिए आप हमारे एप्लीकेशन The Online Guru को इंस्टॉल कर सकते हैं और वहां से मिनिमम फीस में आप इस बैच में एनरोल हो सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारे साथ जुड़कर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पे WhatsApp के थ्रू भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। अब आपसे क्वेश्चन दिया गया है कि who among the following were the teacher of Gautam Buddha. तो आपको बताना है गौतम बुद्ध के teacher कौन थे बिफोर हिज एनलाइटमेंट, जब उनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी उनके पहले इनके जो टीचर्स हैं वो कौन-कौन थे। देखिए ऑप्शंस के ऊपर चर्चा करेंगे। पहला ऑप्शन यहाँ पे गिवन है आलार कलम। आलार कलम जो है इन्होंने गौतम बुद्ध को वैशाली के अंदर क्या की थी, नॉलेज दिया था। तो वैशाली के अंदर आलर कलम ने जो कौन थे, सांख्य दर्शन के फिलोसोफर थे, तो सांख्य दर्शन से रिलेटेड थे। इन्होंने गौतम बुद्ध को क्या सिखाया था, तो आप बोल सकते हैं मेडिटेशन के बारे में सिखाया था और साथ ही साथ जो उपनिषद हैं उनके बारे में इन्होंने सिखाया था। सेकंड जो है उद्रक रामपुत्र, तो देखिए जो उद्रक रामपुत्र हैं इन्होंने राजगृह नाम के प्लेस पे, ठीक है, कहाँ पे, राजगृह नाम के प्लेस पे इन्हें क्या सिखाया था, तो किस टाइप से हाईएस्ट लेवल, ठीक है, highest level of meditation achieve किया जाता है वो इन्होंने सिखाने का काम किया था। अब इसके बाद क्या हुआ, at the age of 35 Gautam Buddha ने क्या किया, निर्वाण अचीव किया। कहाँ पे, बोध गया के अंदर। बोध गया कहाँ पे है, बिहार के अंदर है। तो अब देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, नंबर 1 और नंबर 2। अब कौन से ऑप्शन में है, तो देखिए ऑप्शन नंबर डी के अंदर है। तो ऐसे हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर डी को अपना आंसर चूज करेंगे।
कंसिडर द फॉलोइंग, और आपसे पूछा गया है which of the above are Upvedas. ठीक है, वेद को भी आ, समझने के लिए जो उपवेद बनाए गए थे उनमें से ये कौन-कौन से हैं। तो देखिए जो आपके पास उपवेद हैं वो कौन-कौन से हैं। तो एक उपवेद है आपके पास आयुर्वेद के रूप में। अब जो आयुर्वेद है ये किससे डील करता है? मेडिसिन से रिलेटेड डील करता है। ठीक है, तो आयुर्वेद किससे रिलेटेड है? मेडिसिन से रिलेटेड है। और किसका पार्ट है? तो ऋग्वेद का पार्ट है। नेक्स्ट आपके सामने आ जाता है धनुर्वेद। ठीक है, जो धनुर्वेद है ये किससे रिलेटेड है? आर्चरी से रिलेटेड है। और किससे एसोसिएटेड है? तो यजुर्वेद से एसोसिएटेड है। थर्ड आ जाता है आपके पास गंधर्व वेद, और ये जो गंधर्व वेद है ये आपके म्यूजिक एंड डांस से रिलेटेड है। और किस पे बेस्ड है ये? तो सामवेद पे बेस्ड है। एंड फोर्थ आपके पास आ जाता है शस्त्र शास्त्र। ठीक है, शस्त्र शास्त्र जो है वो किससे रिलेटेड है? Military टेक्नोलॉजी से। ठीक है, Military टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। और ये किस पे बेस्ड है? अथर्व वेद पे बेस्ड है। अब देखिए इनमें से कौन-कौन से नेम गिवन हैं। तो देखो पहला नाम गिवन है गंधर्व, बिल्कुल गंधर्व आपने पढ़ा, ये रहा। दूसरा था धनुर्वेद, धनुर्वेद भी आपने पढ़ा है यहाँ पे। थर्ड है ज्योतिष, ज्योतिष इसका पार्ट नहीं है। और फोर्थ कृष्ण आला भी इसका पार्ट नहीं है। तो ऐसे में आपका आंसर क्या होगा? Option number one. Consider the following pair. अब आपके सामने यहाँ पे गौतम बुद्ध से रिलेटेड इंसिडेंट है और उनको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है वो आपके सामने गिवन है। तो आपको इनमें से चेक करना है कि कौन-कौन सा करेक्ट है। तो देखिए जो गौतम बुद्ध हैं उनके लाइफ से रिलेटेड आपके पास कुछ सिंबल हैं और ये सिंबल कितने हैं? फाइव सिंबल हैं, आपको वन बाय वन पता होना चाहिए। तो जो गौतम बुद्ध का बर्थ है उसे सिंबलाइज किया जाता है लोटस एंड बुल के साथ। सेकंड जो यहाँ पे आप देखेंगे तो इनका जो ग्रेट रीनंशिएशन हुआ था उसे बताया जाता है किससे? हॉर्स के साथ। थर्ड थिंग, इनका जो निर्वाण हुआ था उसे बताया जाता है बोधि ट्री के साथ। फिर जो इन्होंने फर्स्ट सेरेमन दिया था, अपना उपदेश दिया था, उसे बताया जाता है धर्म चक्र परिवर्तन या फिर धर्म चक्र, या फिर आप इसे व्हील के रूप में देख सकते हैं। और जो लास्ट है परिनिर्वाण, ठीक है, जो कि क्या है, इनका डेथ है और इनके डेथ को किससे दिखाया जाता है, तो स्तूप से दिखाया जाता है। अब देखिए बुद्ध का बर्थ किससे, लोटस एंड बुल, बिल्कुल करेक्ट है। रीनंशिएशन किससे रिलेटेड, तो भैया हॉर्स से, बिल्कुल ट्रू है। बुद्ध का परिनिर्वाण, परिनिर्वाण किससे रिलेटेड है, धर्म चक्र से नहीं, धर्म चक्र किससे रिलेटेड है, फर्स्ट सेरेमन से रिलेटेड है। और परिनिर्वाण किससे है, तो स्तूप से रिलेटेड है। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट आपका गलत है। और आपसे क्या पूछा था, करेक्ट स्टेटमेंट, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। Which year the Battle of Salher was fought between Shivaji and Mughal? तो देखिए जो बैटल ऑफ सलेर था वो किन किन के बीच में हुआ था, तो एक जो पर्सन है जिनको आप जानते हैं शिवाजी राजे भोसले के रूप में, ठीक है, जिसको आप लोग छत्रपति शिवाजी कहते हैं, उनका कंप्लीट नेम शिवाजी राजे भोसले था। ये वर्सेस मुगल्स के बीच में एक बैटल होता है। इसी बैटल को नाम क्या दिया जाता है, बैटल ऑफ सले, ठीक है, बैटल ऑफ सले का नाम दिया जाता है। इसमें क्या किया, शिवाजी ने किसको हराया, मुगल को हराया। कब हराया, 1672 में हराया। तो जीते कौन, शिवाजी जीते। कब जीते, 1672 के अंदर जीतते हैं। और इसके बाद इन्होंने क्या किया, अपने आप को क्राउन कर दिया, ठीक है, अपने आप को राजा डिक्लेयर कर दिया। कहाँ पे, तो रायगढ़ नाम की जगह पे, रायगढ़ फोर्ट में इन्होंने अपने आप को एज अ रूलर डिक्लेयर कर दिया। और यहाँ से इनको एक टाइटल मिला जिसको हम लोग क्या कहते हैं, महाराजा छत्रपति, ठीक है, महाराजा छत्रपति हम इनको कहते हैं। Which of the following desert is or are correctly matched? आपके सामने डेजर्ट है और डेजर्ट किस जगह पे है उनके नाम गिवन है, आपको बताना है कि उनमें से करेक्ट कौन सा है। तो देखिए सबसे पहले दिया हुआ है गोबी डेजर्ट और बोला जा रहा है चाइना और मंगोलिया के अंदर। गोबी डेजर्ट के बारे में आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। ये जो गोबी डेजर्ट है ये लार्जेस्ट डेजर्ट है, लार्जेस्ट डेजर्ट है किस जगह पे, ईस्ट एशिया का। ईस्ट एशिया का सबसे लार्जेस्ट डेजर्ट है। इसमें नॉर्दर्न, नॉर्थ ईस्ट चाइना और साउथ मंगोलिया आता है, तो चाइना और मंगोलिया यहाँ पे स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकंड है कालाहारी डेजर्ट और इसके बारे में कहा जा रहा है कि रवांडा, बोत्सवाना और नामीबिया यहाँ पे आते हैं।
ठीक है, तो कालाहारी डेजर्ट जो है वो लार्जेस्ट सेमी एरिड डेजर्ट है। कहाँ पे है ये? साउदर्न अफ्रीका में है। कहाँ पे? साउदर्न अफ्रीकन नेशन में है, तो साउदर्न अफ्रीका में है। ये कौन कौन सी कंट्री को कवर करता है? बोत्सवाना को कवर करता है, नामीबिया को कवर करता है, लेकिन रवांडा को कवर नहीं करता है। इस वजह से आपका जो सेकंड स्टेटमेंट है वो क्या हो जाता है? गलत हो जाता है। नंबर थर्ड, पैंटागोनिया डेजर्ट कहाँ पे? अर्जेंटीना और चिली। पेंटागोनिया डेजर्ट जो है वो लार्जेस्ट डेजर्ट है अर्जेंटीना का। जैसे इंडिया का लार्जेस्ट डेजर्ट आपको पता है थार डेजर्ट है, वैसे ही अर्जेंटीना का लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है? पेंटागोनिया डेजर्ट है। यहाँ पे अर्जेंटीना और चिली दोनों में ही ये डेजर्ट आपको देखने को मिलता है, तो स्टेटमेंट नंबर थर्ड आपका करेक्ट है। और ऐसे में आप लोग आंसर फर्स्ट एंड थर्ड को चूज करोगे। India shares land border with how many countries? तो देखिए इंडिया जो है लैंड बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश के साथ अराउंड 4096 किलोमीटर। ठीक है, ये अप्रॉक्सीमेट वैल्यू दे रहा हूं मैं आपको। सेकेंडली हम लोग चाइना के साथ 3488 किलोमीटर का यहाँ पे लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं। हम लोग यहाँ पे पाकिस्तान के साथ लैंड बॉर्डर 3323 किलोमीटर का शेयर करते हैं। हम लोग यहाँ पे नेपाल के साथ शेयर करते हैं 1751 किलोमीटर। ठीक है, हम लोग यहाँ पे म्यांमार के साथ आ, क्या करते हैं, बॉर्डर शेयर करते हैं और म्यांमार से 1643 किलोमीटर के आसपास। हम लोग भूटान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं अराउंड 699 किलोमीटर। हम लोग अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं अराउंड 106 किलोमीटर। ये सारे क्या हैं, किलोमीटर के अंदर हैं। तो ओवरऑल देखो लैंड बॉर्डर 1 2 3 4 5 6 और 7 स्टेट्स के साथ हम लोग सेवन कंट्रीज के साथ हम लोग लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं। The Sarkaria Commission is related to which of the following? अब सरकारिया कमीशन क्या है और इनमें से ये किससे रिलेटेड है? तो देखिए सरकारिया कमीशन जो है वो बनाया गया था जून 1983 के अंदर। ये जो कमीशन था इसे किसने बनाया था? सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसे बनाया था और इसका जो मेन वर्क था वो बैलेंस ऑफ पावर को देखना था। क्या देखना था? बैलेंस ऑफ पावर किन किन के बीच में? तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में। तो दोनों के रिलेशंस को यहाँ पे डिफाइन करने के लिए सरकारिया कमीशन जो है वो बनाया गया था। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस सरकारिया कमीशन के जो हेड पर्सन थे या मेन पर्सन थे वो कौन थे? तो जस्टिस राजेंद्र सिंह सरकारिया। जस्टिस राजेंद्र सिंह सरकारिया जो थे वो इसके हेड पर्सन के रूप में जाने जाते हैं और इन्हीं के नाम या सरनेम की वजह से भी इस कमीशन का नाम सरकारिया कमीशन कहा जाता है। Consider the following oxides of sulfur, oxides of carbon, oxides of nitrogen and ground level ozone. Which among the following has been included in the National Air Quality Index? देखिए जो नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसके अकॉर्डिंग टोटल एट पॉल्यूटेंट हैं जिनको यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। अब ये एट पॉल्यूटेंट कौन कौन है? पी एम टेन यानी कि particulate matter ten, P M two point five यानी कि पर्टिकुलेट मैटर two point five, N O two यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड जो कि नंबर थर्ड में गिवन था, एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड जो ऑप्शन नंबर वन में गिवन है, फिर हो जाता है सी ओ यानी कि कार्बन डाई कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, जो कि ऑक्साइड ऑफ कार्बन में नंबर टू में गिवन है। फिर आता है O three that is ozone जो ऑप्शन नंबर फोर में गिवन है, N H three ammonia that is oxides, ठीक, उसके बाद आता है पी बी यानी कि लेड। तो टोटल आपके पास एट पॉल्यूटेंट है जिनको यहाँ पे कवर अप किया जाता है। अब ये एट पॉल्यूटेंट आते हैं तो देखो वन टू थ्री फोर चारों यहाँ पे इस एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर एक पॉल्यूटेंट माना जाता है। Which of the following is or are a classical language of India? India के क्लासिकल लैंग्वेज में कौन-कौन आते हैं? तो देखिए यहाँ पे तमिल, तेलुगु, कन्नड़ एंड उड़िया, ये चारों ही आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें टोटल सिक्स लैंग्वेज हैं जो आपको क्लासिकल लैंग्वेज में देखने को मिलेगा। तमिल को इंक्लूड किया गया 2004 के अंदर, ठीक है। उसके बाद आ जाता है 2005 में संस्कृत को ऐड किया था क्लासिकल डांस में। फिर तेलुगु को ऐड किया गया था 2008 में, कन्नड़ को भी ऐड किया गया था 2008 के अंदर। फिर 2013 में मलयालम को यहाँ पे ऐड किया गया था। उसके बाद आ जाता है उड़िया जो कि 2014 से एक क्लासिकल डांस फॉर्म है। तो ओवरऑल आपके पास सिक्स लैंग्वेज हैं जो कि क्लासिकल लैंग्वेज के रूप में जाने जाते हैं। Consider the following pair of sports with a state where they are predominantly practiced. ये स्पोर्ट कहाँ कहाँ पे प्रैक्टिस किए जाते हैं? तो पहला है जलीकट्टू, और किससे रिलेटेड यहाँ पे बताया गया है? ये आपको बताया गया है तमिलनाडु में। Jallikattu is a kind of bull taming. आपने देखा होगा कि जो बुल होते हैं उनको अपने काबू में करने के लिए ये स्पोर्ट किया जाता है।
सेकंड आता है कंबाला, और कंबाला को यहाँ पे बताया गया है कर्नाटका से, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। इस कंबाला में क्या होता है, जो बुलो कार्ट होती है, बैलगाड़ी होती है, उसकी यहाँ पे रेस आपको देखने को मिलेगी, बिल्कुल करेक्ट है। नंबर थर्ड मलखंब जो है वो यहाँ पे मध्य प्रदेश के अंदर बताया जा रहा है, और मलखंब में क्या होता है, एक टाइप का जिम्नास्टिक है ये, ठीक है। ये क्या है, एक टाइप का जिम्नास्टिक है जिसमें क्या करते हैं, एक पूल के ऊपर ये लोग आर्ट परफॉर्म करते हैं। तो ओवरऑल ये सारे ही बिल्कुल करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर होगा। सो स्टूडेंट, आई होप आप सभी को आज का सेशन इजीली समझ में आया हो। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए हमारे ऐप पे उपलब्ध हैं। अगर आप भी इनके थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे बैचेस को। डिस्क्रिप्शन के अंदर सभी लिंक्स दिए गए हैं। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।